यह मेरे साथ मुझूद है SSP traffic कश्मीर सर आप से जानना चाहेंगे इस सोग जो मौसमी सुरत अहले का जा रहा कि मजीद बारिशे पढ़ने का इमकानात है जब हम national highway की बात करते हैं ट्रैफिक निजाम की बात करेंगे क्या कुछ अपडेट है आप नेशनल एनच व फोर्ट फोर्ट वर अभी किस्तवागारी जो पत्थर वहां पर एक शोटी स्टोन्स वहां पर आरही हो स्लाइट भी आई हुई हैं काफी जगों पर और इसी वज़े से दोनु ज़नों सैट से जो ट्रैफिक इस बिन हाल्टेट और मेरी एक रुष्ट क्योंकि जब तक वह ठीक नहीं होता जब तक वहां पर स्लाइट का जो जितना भी हम लोग गंदुरस्त नहीं करते तब तक वह ना निकले हो और थोड़ा सा ओएट करें फिलाल के लिए सर एडविजरी कब तक रहेगी ताकि जो लोग अभी नैशनल हाइवे पे मोजूद ह जो भी सेफर प्लेसे जेशन और ओटल जो भी नेरवाए हैं वहां पर रुकें और अगर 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 शुबह तक बार्शूं का सिलसला जारी रहा तो हम यह माने के फिलाल जो नैशनल हाइवे पे उसको मजीद नुकसान होने के ख़चात है और कही जग़ों पर पस्या गि भी खचात हो सकते हैं इसलिए जो टूरिस्ट है जो आम लोग जो है वो सफर न करें कि बहुत सार ऐसे भी लोग होते हैं जो एडवाजरी को इग्नोर कर देते हैं उनके लिए क्या कुछ कहना चाहेंगे मेरी रुफेस्ट है कि वो एडवेशरी के ऊफरी जो नुकसरreck मेड़ी हैं जो कि हम लोग हर एक मेरे जालते हैं कि उसली मीडिया पर दे अउर थूरू udaॉढे मारं रवक्ष्ट कॉनया आफtober कवे जॉनLव चतर एं जो टुरिस्त तुर्विं बहुत बहुत शुक्रिया आप हमसे राप्ता करने के लिए हम जरूर ये आपकी बात पहुचाएंगे और हमारे साथ रविंदर पाल कश्मीर ट्राफिक मौजूद है जो एडवर्जरी दे रहे थे कह रहे थे कि उनसे बिल्कुस उन कैप ड्राफिक गुजारश है कि वो कही पर भी कोई ऐसी गलती न करें कि वो लोगों को अपने साथ ले आप एक सवारी बरने के लिए 10 लोगों की जान ले इसलिए हमारी भी आप से गुजारश है बिल्कुस जो कश्मीर में लोग आए हैं स बाकी लोग है वो कोई भी सफर न करें क्योंकि जो नैशनल हाईवे की सुरत्याले वो ठीक नहीं है कही जगों पर